नमस्ते साथियों, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जो कि rajasthan GNM nursing के एडमिशन प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर चुके हैं और प्रोविजनल लिस्ट में उनका नाम है या फिर नहीं है। अगर आपने rajasthan GNM nursing का फॉर्म भरा था, आप राजस्थान के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं या फिर अदर स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, वीडियो के एंड तक बने रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो। इससे पहले हमने अभी जस्ट कुछ मिनट पहले वीडियो अपलोड किया राजस्थान मेरिट लिस्ट के रिगार्डिंग। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट जो है जारी हो चुकी है। उस वीडियो पर कई सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे हैं इस तरीके से, देखिए मैं राजस्थान से हूं और मुझे अदर स्टेट बता रहा है लिस्ट में, प्लीज़ हेल्प मी, क्या करें। देखिए अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा हो रहा है कि आप डोमिसाइल कैंडिडेट हैं राजस्थान के, बट यहाँ पर जो डोमिसाइल का ऑप्शन है यहाँ पर अदर्स हो रहा है, तो ऐसे में आपको क्या करना है, या फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर गलत मेंशन हो गई, मतलब कि यहाँ पर गलत शो हो रही है, या फिर कोई अदर चीज़, ठीक है, मतलब कि अदर डिटेल, ऐसे में आप किस तरीके से सही करा सकते हैं। तो देखिए ये जो वेबसाइट है राजस्थान स्वास्थ्य वाली, यहाँ पर एक नोटिस जारी किया गया है इसी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट के रिगार्डिंग। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे राजस्थान सरकार निदेशालय चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण सेवाएं राजस्थान जयपुर। इसका सब्जेक्ट है जीएनएम प्रशिक्षण प्रोविजनल लिस्ट के रिगार्डिंग, आप देख सकते हैं। उपरोक्त विषय में जीएनएम प्रशिक्षण सत्र 2022-23 की प्रोविजनल लिस्ट विभाग की वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। इस संबंध में किसी को कोई आपत्ति हो तो अपनी आपत्ति तीन दिवस में Raj R A J G N M दो हज़ार बीस इक्कीस at the rate Gmail dot com, ये जो ईमेल I D है इसके थ्रू कांटेक्ट करके बता सकते हैं और ये जो प्रॉब्लम है ये आपकी सही हो जाएगी। यहाँ पर जो डिटेल है, मतलब कि जो अपडेटेड प्रोविजनल लिस्ट हो सकती है उसमें डिटेल आपकी सही हो सकती है, ठीक है। तो आपको इस ईमेल आईडी के ज़रिए कांटेक्ट करना है और प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो सकती है। बट यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो प्रॉब्लम है उसको आप सही तरीके से मेंशन करें कि सर या मैम ये ये प्रॉब्लम है, और हो सके तो इससे संबंधित जो प्रॉब्लम आपकी है उससे संबंधित जो डॉक्यूमेंट है, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी है, मान लीजिए आप राजस्थान के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, ठीक है, और यहाँ पर अदर्स हो रहा है, तो ऐसे में क्या करना चाहिए, आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो आपका है उसका फ़ोटो खींच के उसी के साथ में ईमेल के साथ में अटैच कर दीजिएगा, जिससे उनको समझने में आसानी रहेगी, प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व हो सकती है। तो ये आप कर सकते हैं, या फिर अपने आधार कार्ड का जो फ़ोटो है उसको खींच करके इसके साथ में अटैच कर सकते हैं, जिसमें एड्रेस भी लिखा हो, नाम भी आपका लिखा हो, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ये आप कर सकते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। जिस तरीके की प्रॉब्लम आपकी हो यहाँ पर, उस तरीके से आपको वहाँ पर सही तरीके से मेंशन करना है ईमेल में और इस पर सेंड कर देना है। और उससे संबंधित जो डॉक्यूमेंट अगर आपके पास उपलब्ध है तो वो ज़रूर लगाएं फ़ोटो खींच करके, जिससे क्या रहेगा, प्रॉब्लम सॉल्व करने में आसानी रहेगी, समझने में आसानी रहेगी, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी को जो प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन मिल जाएगा। हमारी तरफ से शुभकामनाएं और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहेंगे।